हेलो फ्रेंड्स, मैं हरीश शर्मा Building Sanchalan चैनल से। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको ELCB के बारे में बताने जा रहा हूं। एक्चुअली ELCB होती क्या है और ELCB RCCB से कैसे डिफर होती है, ELCB MCB से कैसे डिफर होती है, यही चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो बहुत छोटी होने वाली है, आप सभी मेरी वीडियो को अंत तक देखते रहिए। आज आपको क्लियर हो जाएगा MCB और ELCB में क्या फ़र्क होता है। फ्रेंड्स, जैसा मैंने लिखा हुआ है ELCB earth leakage circuit breaker. Earth leakage circuit breaker यानी ELCB। ELCB की ज़रूरत क्यों होती है फ्रेंड्स? फ्रेंड्स, ELCB की ज़रूरत होती है ह्यूमन बीइंग को शॉक से बचाने के लिए, यानी करंट लगने से बचाने के लिए। That means ये ज़्यादातर रेजिडेंशियल सोसाइटी या होम अप्लायंसेस के लिए बचाने से या घरों में यूज़ की जाती है, रेजिडेंशियल में ही यूज़ की जाती है, कॉमर्शियल में भी यूज़ की जाती है, लेकिन ये मोस्ट प्रोबेबली आपको घरों में यूज़ की जाती है ELCB, जिससे ह्यूमन बीइंग को शॉक ना लग सके। ये सिंगल फेज, थ्री फेज दोनों आती है। सिंगल फेज का मतलब है फेज न्यूट्रल दोनों आते हैं, डुअल पोल आती है, सिंगल पोल नहीं आती है। फ्रेंड्स, होता क्या है कि इसमें आ, मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ, ELCB friends voltage dependent होती है, यानी वोल्टेज डिफरेंस पर काम करती है और ये वोल्टेज ऑपरेटेड होती है। यदि आपसे कोई भी पूछता है कि ELCB और RCCB में क्या फ़र्क है, तो आप बताइए कि ELCB जो है वो वोल्टेज ऑपरेटेड है और RCCB जो है करंट ऑपरेटेड है। फ्रेंड्स, कैसे ये वोल्टेज ऑपरेटेड है मैं आपको बताता हूँ। दूसरी चीज़, जो ELCB होती है वो फ्रेंड्स थर्टी मिली एम्पियर से हंड्रेड मिली एम्पियर तक आती है। ELCB कभी भी सोलह एम्पियर, छः एम्पियर, पच्चीस एम्पियर या सौ एम्पियर की नहीं आती, ये मिली एम्पियर में आती है। तीस मिली एम्पियर से हंड्रेड मिली एम्पियर की रेंज में आती है। देखिए, फेज और न्यूट्रल ये सिंगल फेज की ELCB बनाई हुई है। ELCB में देखिए फ्रेंड्स, ऐसा होता है कि यहाँ से फेज और न्यूट्रल दोनों आए हुए हैं, ये इसका ट्रिपिंग लीवर है और इसमें एक रिले लगी रहती है। इस रिले में यानी जो ELCB रहती है, ELCB से एक फ्लेक्सिबल वायर कॉपर का बाहर निकला रहता है, वो रिले का वायर होता है। तो इस रिले का एक पॉइंट अर्थ में कनेक्ट कर दिया जाता है। अर्थ अर्थ में कनेक्ट मतलब ELCB के ही जो अर्थिंग पॉइंट होता है पैनल में, वहीं पे कनेक्ट कर दिया जाता है। और दूसरा पॉइंट जो लोड लगाते हैं हम इस ELCB से बाहर निकाल के, उस लोड की बॉडी पे टच कर दिया जाता है। यानी जहां भी ये लोड लगा होता है, मान लो ये प्रेस लगी है, हीटर लगा है या कोई स्विच लगा है, कोई सॉकेट लगा है, वहाँ पे जाके उसकी बॉडी को कनेक्ट कर देते हैं। फ्रेंड्स, होता क्या है, मान लीजिए ये हीटर वगैरह कुछ लगा है, तो यहाँ जैसे ही वोल्टेज का ये शॉर्ट होगा, किसी वजह से कोई फेज या न्यूट्रल इससे शॉर्ट होगा, तो ये शॉर्ट होते ही बॉडी से करंट रिले में चला जाएगा, बॉडी से करंट रिले में जाके ज़मीन में जाएगा। That means होता क्या है कि इसमें यहाँ तो जीरो जीरो वोल्टेज है और यहाँ वोल्टेज आएगी, जैसे ही इससे करंट होगा तो दो सौ बीस वोल्टेज आ जाएगी, तो वोल्टेज दोनों में डिफरेंस हो जाएगी। वोल्टेज जब डिफर होगी तो इसमें करंट फ्लो करेगा, करंट फ्लो करेगा, ट्रिप को हमारे ट्रिप करा देगी। दूसरी तरीके से समझते हैं फ्रेंड्स, देखिए ये फेज और न्यूट्रल है, मैंने ये दूसरा सर्किट बनाया हुआ है पूरी तरह से, ये भी एक ELCB ही है, लेकिन ये मैंने समझाने के लिए दूसरी तरह से बनाया हुआ है। फ्रेंड्स ये फेज और न्यूट्रल है। देखिए यहाँ से होता क्या है, ये मैंने एक हीटर कनेक्ट किया हुआ है, ये हीटर की कॉइल है और ये हीटर की बॉडी है, बाहर वाला पार्ट। इस बॉडी को हमने अर्थ किया होता है। हम जानते हैं कोई भी अप्लायंसेज या कुछ भी लगाते हैं तो हम उसको अर्थ ज़रूर करते हैं, उसकी बॉडी को अर्थ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये इसका लीवर है। इस लीवर में जो रिले लगी रहती है वो इस तरीके से कुछ लगी रहती है। तो होता क्या है फ्रेंड्स कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये मान लीजिए यहाँ कनेक्ट है, अभी इधर नहीं है, तो बॉडी इसका हमने एक सिरा जो है इसका बॉडी से कनेक्ट कर दिया, इसकी जो फ्लेक्सिबल वायर है, और एक हमने यहाँ अर्थ कर रखा है। होता क्या है, जैसे ही ये शॉर्ट हुआ या कोई फॉल्ट इसमें उत्पन्न हुआ और ये बॉडी हुआ, तो बॉडी से वोल्टेज इसमें आ जाएगी और इससे आते हुए इसमें से करंट फ्लो करके इधर आ जाएगी ज़मीन में, क्योंकि ज़मीन में क्या है, यहाँ वोल्टेज नहीं है, इसके एक सिरे पे एक सिरे पे है, वोल्टेज का डिफरेंस होगा। वोल्टेज डिफरेंस के केस में करंट फ्लो करती है, करंट फ्लो करेगी, यहाँ मैग्नेटिक इफेक्ट आ जाएगा, यानी ये चुंबक बन जाएगा और ये लीवर को पीछे खींच लेगा, लीवर को पीछे खींच लेगा, सर्किट हमारा खुल जाएगा, यानी ELCB trip कर जाएगी। फ्रेंड्स ये है इसका ऑपरेटिंग प्रोसीजर। दूसरे केस में होता क्या है फ्रेंड्स, घरों में जो होता है नॉर्मली जो ये हम लगाते हैं स्विच सॉकेट लगाते हैं, ये प्लास्टिक के आते हैं, तो वहाँ पे हम बॉडी कहाँ अर्थ करें? मान लीजिए जो हमने बॉक्स लगाए हुए हैं वो हमारे प्लास्टिक के हैं सारे, तो हम उसको कहाँ अर्थ करें? तो होता क्या है, और अगर उसको अर्थ भी करते हैं तो हमारी जो प्रेस है, फ्रिज है या जो भी होम अप्लायंसेस है वो प्लग के थ्रू लगे रहते हैं, तो उसकी बॉडी अर्थ नहीं हो पाती है, या हम वहाँ ELCB काम नहीं कर पाती है। तो उसमें हमें क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, मान लीजिए ये इस तरीके से है, ये तीन फेज का, ये सॉरी सिंगल फेज का एक मैंने वो लगाया हुआ है, स्विच सॉकेट है, ये सॉकेट है प्लस, तो सॉकेट में जो ऊपर वाला पॉइंट रहता है ये अर्थिंग के लिए रहता है फ्रेंड्स, बड़ा होता है ये, और ये फेज है, न्यूट्रल है। तो हमें क्या कर देना चाहिए, जो इस वाला सिरा है ये इसमें कनेक्ट कर देना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अर्थिंग में। अब हम मान लो इसमें प्रेस लगाते हैं, तो प्रेस लगाएंगे तो जो प्रेस का ऊपर वाला अर्थिंग वाला मोटा टर्मिनल होता है प्लग में, वो बॉडी से अर्थ होता है। प्रेस के या फ्रिज का होता है तो फ्रिज के कंप्रेसर के बॉडी से टच होता है। जो भी अप्लायंसेज लगाते हैं जो उसका थ्री प्लग वाला आता है तो ऊपर वाला मोटा वाला सिरा उसकी बॉडी से अर्थ होता है, टच रहता है, तो वो इसमें आके टच हो जाएगा। That means जो ये रिले है इसका एक सिरा जो भी हमने अप्लायंसेज लगाया है, लोड लगाया, उसकी बॉडी हो गया और दूसरा सिरा अर्थिंग में हो गया। तो होगा क्या कि जैसे ही वो कोई भी अप्लायंसेज हमारा शॉर्ट होगा, यानी ये फेज या न्यूट्रल जो उसमें गया है, कोई भी शॉर्ट सर्किट होगा उसके अंदर या कुछ भी टच होगा या वो बॉडी होगी, तो वो करंट फ्लो करेगा इसके थ्रू, रिले के रिले के थ्रू करंट फ्लो करेगा, ELCB ट्रिप कर जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स होता क्या है, अगर किसी केस में ये वाली अर्थिंग, ये कि अर्थिंग क्योंकि बाहर से आती है तो ये अर्थिंग हमारी फेल हो गई, मान लो हमारी अर्थिंग फेल हो गई, अर्थिंग का रेजिस्टेंस बढ़ गया, ठीक है, तो इसमें करंट प्रॉपर फ्लो नहीं करी, और करंट इसमें फ्लो नहीं करी, that means ये ट्रिप नहीं करा, तो जो ये अप्लायंसेज है इसमें करंट आ जाएगा और ये हमें शॉक मार देगा। तो उस केस को बचाने के लिए इसको मॉडिफाइड किया गया और मॉडिफाइड करके हमने बनाया RCCB, जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फ्रेंड्स आशा करता हूं कि आपको ELCB के बारे में ये सभी कुछ जान गए होंगे और आपको अच्छे से पता चल गया होगा ELCB कैसे काम करती है।
अगर आपसे कोई भी पूछता है तो आप आराम से कह सकते हैं ELCB वोल्टेज डिफरेंस पे काम करती है। कैसे काम करती है ये मैंने आपको बताया यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you friends.